हम बात कर रहे हैं SJVN की। SJVN में हम हमको बड़ी गिरावट देखने के लिए मिल रही है, छः परसेंट के ऊपर का फॉल देखने के लिए मिल रहा है। हम देख सकते हैं इस वक्त स्टॉक जो है 141.20 पैसे पर फिलहाल हमको ट्रेड होता हुआ नज़र आ रहा है। हमको 170 तक के target दिखाए थे, स्टॉक ने रिजेक्शन लिया था, एक रेंज में कंसोलिडेट हो रहा था, बाउंस बैक होने की कोशिश की थी, लेकिन 160 के लेवल को ब्रेकआउट नहीं कर पाया। उसी लेवल से हमको मल्टीपल टाइम रिजेक्शन फेस करता हुआ नजर आया। और हम देख सकते हैं आज के दिन हम इसने अपने सपोर्ट जोन को ब्रेक डाउन करके हमको गिरावट देखने के लिए मिली है, बड़ी गिरावट देखने के लिए मिल रही है। 140 तक का फॉल दिखाया है आज के डेट में स्टॉक ने। हम देख सकते हैं जहां से स्टॉक ने सपोर्ट लेकर बड़ी बाइंग हमको देखने के लिए मिली थी, अगेन उसी लेवल पर सपोर्ट लेता हुआ नज़र आ रहा है। अब स्टॉक को बड़ी तेज़ी के लिए ये जो इसका है जहाँ से मल्टीपल टाइम रिजेक्शन ले रहा था उसको ब्रेकआउट करना इंपॉर्टेंट रहेगा 150 के लेवल को। लेकिन इससे पहले रेजिस्टेंस फेस करेगा, जहाँ से स्टॉक सपोर्ट ले रहा था इससे पहले रिजेक्शन लिया था और जब ब्रेकआउट करके गिरावट आई थी तो इसी लेवल पर सपोर्ट लेता हुआ नजर आया था। 144, 145 का लेवल जो है ये इमीडिएट रेजिस्टेंस का काम करने वाला है। और स्टॉक जब तक इस लो के ऊपर है यानी 134, 135 के ऊपर है, अब इसमें बड़ी गिरावट नज़र आना मुश्किल है, आखिरी सपोर्ट रहेगा। अगर इसको ब्रेकडाउन कर जाता है तो फिर अगेन हमको 120 तक का भी फॉल SJVN में देखने के लिए मिल सकता है। लेकिन जिस तरह से अब हमको नज़र आ रहा है कि यहाँ से इसमें रिकवरी देखने के लिए मिल सकती है, क्योंकि इसी लेवल पर सपोर्ट लिया था और बड़ी बाइंग आई थी, यहाँ बड़े बायर्स एक्टिव होते हुए नज़र आए थे, तो अगेन हो सकता है कि यहाँ से हमको इसमें रिकवरी देखने के लिए मिले। तो हो सकता है हमको 145, 150 तक का जंप देखने के लिए मिले, लेकिन यहाँ थोड़ा सा आप अवेयर रहना है क्योंकि जंप के बाद अगर स्टॉक रिजेक्शन ले जाता है तो इस लो को ब्रेकडाउन करके 135 का तक का भी फॉल देखने के लिए मिल सकता है, और इसको ब्रेकडाउन किया तो 120 तक की गिरावट। तो आप इंतज़ार करना है स्टॉक को 150 के लेवल को ब्रेकआउट करके सस्टेन होने का। अगर सस्टेन हो जाता है तो इसमें हमको फिर सिग्नल कंफर्म हो जाता है कि यहाँ से हमको रिकवरी SJVN दिखा सकता है।
अगर आप DEMAT ACCOUNT ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।
वीडियो जो एजुकेशन पर्पज़ के लिए कोई बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है।